पिछली वीडियो में विजय वर्मा ने भाई, ठीक है यार, विजय वर्मा ने थोड़ा रोस्ट करवा दिया, बट मेरी खुद की गलती है भाई, ये दो दो चार चार आंखें लगा के भी अंधे हो रहे हैं। बट भाई ने जो हॉट टेक दिया था वो हमें दोबारा से सुन लेते हैं। उन्होंने कहा था रॉयल रंबल के रनर अप को भी इंटरकॉन्टिनेंटल या यूएस चैंपियनशिप के लिए कोई अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए, और मैंने उस वीडियो में बोल दिया था कि विनर, बिल्कुल मेरे को लगा कि he is saying के रॉयल रंबल का विनर, ठीक है, I accept my mistake. अब, अब उसी को ही देख लेते हैं रनर अप के लिए जो मेरे थॉट्स है। मेरे थॉट्स ये कि नहीं मिलनी चाहिए। The reason being I know कि रॉयल रंबल में नंबर टू पे आना भी एक अचीवमेंट है, बट जस्ट इमेजिन जैसे ही आपने ये सर्कमस्टांस इन्वॉल्व कर दिया, एक तो रॉयल रंबल प्रिडिक्टेबल हो जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर एंडिंग में कौन बच रहा है, let just say LA Knight बच रहा है एंड एजे स्टाइल्स बच रहा है, या फिर एलए नाइट बच रहा है या फिर रैंडी ऑर्टन बच रहा है, we know कि कौन रॉयल रंबल जीतने वाला। बट ठीक है, ये भी हटा दो, मैं क्यों किसी पे इल्जाम लगा रहा हूँ कि ये मिड कार्ड चैंपियनशिप भी जीत सकता है, वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत सकता है। मैं कह रहा हूं कि अगर रैंडी ऑर्टन जीत गया रंबल, ठीक है, वो वर्ल्ड चैंपियनशिप के ज्यादा ऑसम। मीनवाइल एलए नाइट जो होगा उसको इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल या यूएस टाइटल लेनी ही पड़ेगी। ये क्या चीज कौन सी जबरदस्ती हो गई यार। मतलब इनको पहले से ही पता होगा कि आईसी टाइटल और यूएस टाइटल के लिए किसका मैच हो सकता है, तो उसके हिसाब से वो सेकंड नंबर पे लाएंगे, ना कि ये टॉप फोर टॉप टू जो रॉयल रंबल में करते थे उस हिसाब से करेंगे। तो मतलब अगर John Cena versus CM Punk ये टॉप टू कर सकते थे, वो नहीं करेंगे, because अगर टॉप टू कर दिया और जॉन सीना जीत गया तो सीएम पंक को तो यूएस चैंपियनशिप और आईसी चैंपियनशिप के लिए लड़ना पड़ेगा, लेकिन सीएम पंक को तो लड़ना हमें सेथ रॉलिंस के साथ है। तो ये I think मेरे को लगता है कि बहुत बेकार हो जाएगा, इसीलिए I think उन्होंने करा भी नहीं है अभी तक। सो हॉट टेक तो है, मतलब सो लाइक ऑब्वियसली दिमाग के घोड़े दौड़ाए तो बहुत बढ़िया बात है, बट मेरे को पर्सनली लगता है कि ना, it's not going to work. तो yes, so much champions of the world, मैं 3D is the best wrestling creator on this subcontinent with the best wrestling audience। और आज भाई, आज ना हम सुपरस्टार्स को देखने वाले हैं कि क्योंकि raw netflix पे जाने वाली है और उससे रिलेटेड ये जो चेंज होने वाला है wwe का, पूरा सिनेरियो जो चेंज होने वाला है, इससे रिलेटेड काफी सुपरस्टार्स ने काफी चीजें कही है। और let's review. सबसे पहले तो जैसे कोडी रोड्स ने बोला है कि जो netflix का मूव होगा ना, वो बहुत बड़ा मूव होगा एज एक्सपेंशन, यानी कि कोडी रोड्स के नजरिए में wwe अभी जो भी है वो उससे और भी ज्यादा बड़ी होने वाली है। और ऑब्वियसली यार कोई अगर सिक्स बिलियन डॉलर, भाई सिक्स बिलियन डॉलर का सबसे बता रहा हूँ बहुत ज्यादा होता है, किसी ने अगर उसकी डील साइन करी है वो भी सिर्फ एक शो के लिए, एक शो के लिए, तो netflix, तो एटलीस्ट netflix तो अपनी पूरी जान लगा देगा कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चीज़ पहुंचे, वरना हमारे तो पैसे हो गए वेस्ट। तो ऐसे में ऑब्वियसली कोडी रोड्स का ये मानना भी गलत नहीं होगा। अब भले ही सिचुएशन कैसी भी हो, we don't know yet कि भाई इंडिया में किस तरीके से ये टेलीकास्ट होने वाली है, क्या एक्सक्लूसिवली netflix पे आएगी या सोनी पे भी आने वाली है, या फिर पूरे दुनिया में किस तरीके से जाने वाली है, कितने लोग एक्चुअली में देखने वाले, जो नंबर्स उनके पास दिखाते हैं वो क्या उन्हीं नंबर्स के पास ये सारे लोग WWE देखने वाले, बहुत सारे सिनेरियोज होने वाले हैं, कितने लोग एक्चुअली में न्यू ट्यून इन करने वाले हैं। मेरे हिसाब से कोडी रोड्स के इस ओपिनियन पे मेरा तो अग्रीमेंट है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर हम ऐसे ना देखेंगे तो फिर तो नेगेटिव होप है, और नेगेटिव होप के साथ थोड़ी कोई जीना चाहेगा। triple h का ओपिनियन आया था कि he is not worried about any buffering issues. काफी लोगों ने मेरे को पॉइंट आउट करके बताया कि triple h वो सरकाज्म में बोल रहे थे। देखो यार, at this point triple H कुछ भी बोलेगा मेरे को तो पहले वो सरकाज्म ही लगता है कि <laughs> क्या बोल रहा है तू है। बट हाँ, आई I understand, मैंने भी उस वीडियो में भी यही चीज़ बोली थी कि हो सकता है कि triple h मजे ले रहा होगा, जो कि लग भी रहा था भाई इतनी बड़ी चीज़ कोई ऐसे ही थोड़ी ना बोल देगा भाई, इन्वेस्टर्स का पैसा फंसा होता है। इमेजिन इन्वेस्टर्स भी कह रहे हैं भाई ये क्या बोल रहा है, इसको कोई इश्यू नहीं है। Obviously Triple H knows what he is saying. और अभी रिसेंटली एक अपडेट भी आई थी, netflix की कोई सीईओ है या कुछ तो है, मतलब बहुत बड़ी हाई फिगर है, उसने बोला था कि they are super ready for Netflix वाली रॉ। तो अगर वो सुपर रेडी कह रहे हैं that means कि वो बफरिंग वाली चीज को ही कह रहे हैं, क्योंकि इकलौती चीज वही है, उसके अलावा मुझे नहीं लगता कोई भी कोई इशू आ सकता है, क्योंकि प्रोडक्शन जो चीज़ है वो WWE करती आ रही है, अभी तक कभी भी कोई गलती नहीं हुई, तो प्रोडक्शन में तो कोई गलती नहीं है। जो भी आएगा वो टेलीकास्ट में आएगा और टेलीकास्ट का जिम्मा netflix पे है, अगर वो उसको उठाने के लिए तैयार है तो बहुत बढ़िया बात है। नेक्स्ट है पॉल हेमन ने बोला कि he does not want WWE to change with the move to Netflix. तो जहां पर कोडी रोड्स कह रहा है कि एक्सपेंड होना चाहिए, है ना, वहां पर पॉल हेमन जैसे बंदे भी है जिनको जो कि ऐसा चाहते हैं, ऐसा मानते नहीं है, ऐसा चाहते हैं कि wwe बदले नहीं wwe Netflix पे जाने के बाद, क्योंकि काफी लोग चाहते हैं ना कि भाई आ तो ECW बन जाएगी wwe, भाई सब ECW ECW चिल्लाएंगे, होली शिट की चैंट्स लगाएंगे और wwe कट भी नहीं कर पाएगी, भाई मत्थे पे घुमा के मारेंगे चेयर। देखो तुम कितना भी कर लो, नाया जैक्स तब भी नहीं मारने वाली अच्छे से chair, but that's not the point. Paul Heyman is not visionary when it comes to Netflix वाला मूव। ही थिंक्स के जो फैंस एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो उनकी एक्सपेक्टेशंस ही गलत है कि भैया लेस पीजी स्टाइल्स होगा या वो होगा ये होगा। He does not want that. He want कि जैसा भी wwe चल रहा है वैसा है। और I feel like कि लाइक पॉइंट भी है, क्योंकि wwe अच्छा काम कर रही है। अब वो वाला पॉइंट नहीं आता जैसे पहले आता था 2018-19 के टाइम पे कि यार पहले वाली wwe सही थी। अब ऐसा नहीं आता क्योंकि wwe इस समय पर बहुत बढ़िया चल रही है। अगर आप देख नहीं रहे हो और आप बस ये कहे जा रहे हो कि पहले वाली बढ़िया थी, तो प्रॉब्लम तो आपके अंदर ही है, क्योंकि आप अपनी आंख खोलना नहीं चाह रहे। भाई अगर आप एक क्या ही बोलूं यार, अब आंख पे पट्टी बांध के बैठे ही हो तो फिर आपको दुनिया कभी दिखने ही नहीं वाली है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऑब्वियसली wwe इस समय बेहतर हो रही है, वो भी तब, वो भी तब जब एक्चुअली में जो Quote and quote top star से वो दिखते भी नहीं है। लाइक जॉन सीना तो अब आने वाला है, ब्रॉक लेसनर भी हमें कितने टाइम से नहीं देखने को मिले, Roman Reigns ने संभाला। मैं अगर Roman Reigns को भी ना कंसीडर करूं, क्योंकि Roman Reigns को भी वो टॉप स्टार्स में कंसीडर नहीं करते, वो जो 2000 वाला बैच था जिसमें John Cena, Shawn Michaels, Randy Orton ये सब थे, उस वाले बैच में Roman Reigns थोड़ी था, वो तो 2012 के बाद आया और स्टार भी उसमें भी काफी टाइम बाद बना है। तो ऐसे में wwe अगर आप नहीं मानोगे कि चल रही है तो फिर मैं, मैं इसमें कुछ नहीं, मैं आपको यहाँ पे रुझा नहीं सकता कि ओले प्लीज़ देख लो wwe, मत देखो कोई बात नहीं, हम तो देख रहे हैं भाई, बढ़िया प्रोडक्ट चल रहा है इस समय पर। और Paul Heyman का ये मानना कि चेंज नहीं होगा, I feel like कि गलत है, because जितना मैं जानता हूँ wwe को भाई हो जाएगी वो, भाई वो पिघल जाएगी, मैं कसम से बता रहा हूँ। क्योंकि अब उनको भी पता है कि अब मैं क्योंकि netflix पर जा रहा हूँ तो netflix की भी एक ऑडियंस है, like when people see Netflix they know कि what to expect है ना, फर्स्ट सीन में ही they expect that, so they know कि हाँ भैया दैट हम इसमें भी एक्सपेक्ट करें तो ज़्यादा बड़ी, इमेजिन वो वहाँ पे जा रहे हैं गेम ऑफ थ्रोन्स में, वो सब दिख रहा है, वो सब दिख रहा है, एंड then wwe में आ रहे हैं तो यहाँ पर हे पिलो फाइट हू ये ठू, ये थोड़ी ना चाहेंगे वो भी। ऑब्वियसली wwe कुछ तो चेंज करेगी, हाँ बिल्कुल एग्जैक्ट एटीट्यूड एरा नहीं आ जाएगा, लेकिन क्योंकि विंस मैकमैन नहीं है तो एटीट्यूड एरा आएगा भी नहीं, क्योंकि एटीट्यूड एरा क्या था, विंस मैकमैन के शैतानी खुराफाती दिमाग था जो कि बस टीवी पे भी प्रेजेंट हो जाता था, तो वो नहीं होगा, बट चेंज आएगा। Roman Reigns ने बोला कि he is not sure what his future will look like after Raw moves to Netflix. Now that's a big statement coming from Roman Reigns, because अगर आपका टॉप स्टार ही ऐसी स्टेटमेंट दे रहा है that he is not sure, then बाकियों का क्या होगा यार। टोजावा तो कह रहा है अबे हमें क्या है, हमें तो ओटिस के साथ नंगा होके एड बनानी है, मिल जाएगा बस हमें पैसा और क्या चाहिए। बट Roman Reigns का केस अलग है यार। देखो Roman Reigns को हर कोई चाह रहा है, netflix चाहती है कि Roman Reigns Netflix पे आए, बट ऐसी भी रिपोर्ट्स है कि स्मैकडाउन में ही रहने वाला है। ऑब्वियसली जो पहला प्रीमियर एपिसोड होने वाला है उसमें Roman Reigns आएगा, but he is not going to stay longer unless बाद में कुछ चेंज होता है और Roman Reigns एक्चुअली में netflix पे चला जाता है। ऐसे में लाइक खींचातानी होगी। और Roman Reigns शायद ये इसीलिए भी बोल रहा होगा because may be उसको ये ऑफर आ रहे होंगे कि भाई तुम रॉ में भी आओ, तुम स्मैकडाउन में भी आओ, और उसका ये मन होगा कि भाई अगर ऐसा है तो मैं दोनों में ही नहीं आऊंगा। <laughs> कह रहा है मैं तो सिर्फ रोड टू रेसलमेनिया के लिए आता हूँ, मेरे को ये फर्क थोड़ी पड़ता है इतना wwe से। बट Roman Reigns का ये कहना कि उसका फ्यूचर क्या होगा, यार ये बहुत सैड वाली बात है। रिटायरमेंट रिटायरमेंट मत ले लेना बस, बाकी कुछ भी करते रहो तुम, तुम्हें रॉ पे, अ, साल में 3 बार आना है ठीक है, बट रिटायरमेंट मत लेना। अच्छा tony khan का भी आया, tony khan कहता है कि wwe का, wwe Raw का जो मूव है netflix पे वो अच्छा होगा wrestling के लिए। wrestling के लिए तो अच्छा होगा चाचा, लेकिन डांस के लिए अच्छा नहीं होगा। तो I don't know why are you happy.
आपको खुश होने की तो इसमें कोई जरूरत मेरे को दिखाई नहीं दे रही थी। क्या पता भाई wrestling और डांस का कोई कोरिलेशन हो, कुछ तो होगा यार, तभी तो बंदा खुश हो रहा है, वरना ऐसे थोड़ी ना कोई खुश होता है एक दूसरे की खुशी के अंदर। अंडरटेकर ने कहा कि दो घंटे की रो होनी चाहिए netflix पे जाने के बाद। यार मैं ये जानना चाह रहा हूँ, पहली बात तो netflix की जब रो हो रही होगी तो उसमें ऐड आएगी कि नहीं आएगी? अगर ऐड आएगी तो, तो ये तीन घंटे की हंड्रेड परसेंट करने वाले, लेकिन अगर ऐड नहीं आ रही दो घंटे परफेक्ट है भाई, मैं कसम से बता रहा हूँ दो घंटे से ज्यादा नहीं चाहिए अगर बिना ऐड की आ रही है तो। अगर ऐड की आ रही है तो तीन घंटे, लेकिन ऐड के साथ भाई दो घंटे। आप कुछ भाई मैंने जब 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 मैं लाइव देखता हूँ ना, यूजुअली मैं क्या करता हूँ, मैं हमेशा एक घंटा लेट ही देखना शुरू करता हूँ ताकि मेरे को बिना ऐड के कंटिन्यूस देख पाऊँ। लेकिन जब भी मैं लाइव देखता हूँ भाई मेरे को होती है बहुत बीटी। भाई यार आज की डेट में I don't want to watch ad, show शुरू होने से पहले दिखा दो, आप मैच के बीच में ऐड पे जाते हो बहुत बुरा आता है। पेपर व्यू में इसीलिए पता नहीं चलता क्योंकि पेपर व्यू में मैच होता है या सेगमेंट होता है, ऐड आती है फिर मैच आता है, ये मैच के बीच में भाई ये पता नहीं अजीब ही है। तो बस मैं चाहता हूँ कि वो ना हो, इतना अगर हो गया तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ऑलरेडी बेटर हो जाएगी। एंड फाइनली डेव में <laughs> अच्छा डेव मेल्सर ने भी कुछ बोला। डेव मेल्सर कहता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू का netflix पे जाना हेल्प करेगा। एक ए रीटेक। डेव मेल्सर का कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू का netflix पे जाना हेल्प करेगा ऑल एलीट wrestling को। That is it for this video. Definitely झूठ से ही ख़त्म करना चाहूँगा मैं वीडियो को। अगर आपको लगता है कि एईडब्ल्यू को हेल्प मिलेगी किसी भी चीज़ से तो भाई तुम अब इस पॉइंट पे आ चुके हो जब तुम बोला करते थे कि यार ऑल एलीट wrestling आई है, डब्ल्यू डब्ल्यू को तबाह करने आई है, डब्ल्यू डब्ल्यू का राख कर देगी, डब्ल्यू डब्ल्यू का भुट्टा बना के खा जाएगी। अब तुम्हारी ये नौबत आ गई है कि तुम कह रहे हो कि डब्ल्यू डब्ल्यू की वजह से ऑल एलीट wrestling की हेल्प होगी। तो पहली बात तो तुम अपना ही ग्राफ देख लो कि कहाँ से शुरू हुआ था और कहाँ पे आ चुका है, और तुम्हारे अब शब्दों में जो ये नम्रता आई है ये कैसे आई है। तो खुद के खुद को एनालाइज करो कि क्यों उस टाइम पे फिर इतनी बकैती करी थी जब आके इतना झुकना ही था तो। But anyways that is it for this video. Definitely comments में आपने थॉट्स लिख के बताना regarding the situation of Netflix, what you guys think. और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर कर चैनल सब्सक्राइब करो।